Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 11 physics chapter 2 का नया topic, that is significant figures. अभी तक हम यहाँ तक बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस कर चुके हैं, उन सबकी वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर जाके प्लेलिस्ट गो थ्रू कर सकते हैं। आज हम बात करते हैं अबाउट significant figures की। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था अबाउट एरर्स, ठीक है, कि कैसे एरर फाइंड करते हैं, उसको हम कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ऐसे ही कोई एक पर्टिकुलर नंबर दे दिया गया है, उस नंबर की क्या इंपॉर्टेंस है, उस नंबर में कितनी इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं, उन्हें हम कहते हैं significant figures. यानी कि इन शॉर्ट अगर मैं बोलूँ कि किसी नंबर में कितनी इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं, कितनी इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं, उन्हें हम बोलेंगे सिग्निफिकेंट नंबर्स। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी ऑब्जेक्ट की अगर मैंने लेंथ मेजर की है और वो जो लेंथ आई है वो मान लेते हैं वो आई है 283.6 सेंटीमीटर, ठीक है, ये लेंथ आई है। तो इसके अंदर अगर मैं देखूं, ध्यान से देखूं तो 2 भी इम्पॉर्टेंट है, 8 भी, 3 भी, 6 भी, ये सारी की सारी फिगर्स जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। तो ये हो गई 4 significant figures, ठीक है। तो ये चारों के चारों इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये हमें एक पर्टिकुलर प्रॉपर नंबर दे रखा है कि एग्जैक्ट ये नंबर है, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं कहती हूँ कि अगर मुझे कोई चीज़ खरीदनी है, जैसे मान लो मुझे बाइसिकल खरीदनी है, ठीक है, तो बाइसिकल का क्या प्राइस है? तो वो कहता है, जिसे हमें खरीदनी है, वो कहता है बाइसिकल जो है ना वो रुपीज़ आसपास ना आजकल 12,000 के आसपास चल रही है, ठीक है, तो 12,000 है। नाउ 12,000 के आसपास है। अभी तो हमने क्या कर दिया, अप्रॉक्सीमेटली लिख दिया 12,000। तो इसके अंदर significant figures क्या है, इसके अंदर significant figures कितनी है, इंपॉर्टेंट फिगर्स, तो इसके अंदर 2 significant figures आ गई, 2 इंपॉर्टेंट आ गई, ठीक है। अब अगर मैं कहती हूँ भाई मुझे एग्जैक्ट बताओ, एग्जैक्ट प्राइस कितना है, तो उसने बताया रुपीज़ 12499 ये है। अब ये मेरे को क्या मिल चुका है, एग्जैक्ट नंबर मिल चुका है। अब यहाँ पर significant figures कितनी हो जाएंगी, 1 2 3 4 5, यानी कि पांचों की पांचों मेरे लिए इंपॉर्टेंट हैं, पांचों की पांचों significant figures हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? डिफरेंस ये है कि अगर मैं बात करती हूँ कि significant figures के अंदर कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं जो सर्टेन होते हैं और कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं जो अनसर्टेन होते हैं।
सर्टेन का मतलब क्या है? जो फिक्स्ड है, जो चेंज नहीं होंगे, फिक्स्ड है। अपनी लैंग्वेज की बात हो रही है, ये कहीं भी लिखा नहीं हुआ, ये आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रही हूँ मैं कि सर्टेन नंबर जो फिक्स्ड है, जिनको हम चेंज नहीं कर सकते। अनसर्टेन का मतलब है जो अनप्रिडिक्टेबल है, जहाँ पे कोई और नंबर भी आ सकता है, जो चेंज हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, कभी भी आप कोई चीज़ खरीदने के लिए जाते हो तो अगर ऐसे मोस्टली क्या होता है 499, 99 लास्ट में लिखा होता है, क्या आप 1 रुपी वापस लेते हो? नहीं ना। आप कितना दे दोगे इसको? अगर ये आपको कोई अमाउंट बोलेगा तो आप 12,500 रुपये दोगे, 1 रुपी तो वापस नहीं लोगे। तो ये नंबर्स क्या हो गए? ये हो गए नंबर्स आपके अनसर्टेन, ठीक है। और इसको डिटेल में पढ़ते हैं। जैसे कि मैं आपको कहती हूँ कि ये एक पेन है, इसकी मुझे लेंथ नाप के बताओ, ठीक है। तो आप क्या कहोगे कि मैम इसकी जो लेंथ है ना वो कितनी आ रही है, ये आ रही है आपकी 13.4 आ रही है, ठीक है, 13.4 आ रही है। दूसरा बच्चा आएगा वो कहेगा नहीं मैम ये तो 13.5 है, ठीक है। कोई और आएगा वो कहेगा नहीं ma'am to be more precise it is 13.45। तो एक बच्चे ने कहा कि ये है 13.4, एक बच्चे ने कहा ये है 13.5, एक बच्चे ने कहा नहीं मैम ये तो 13.45 है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि 13 क्या हो गया हमारा, फिक्स्ड हो गया, this is fixed. और ये जो नेक्स्ट नंबर आए हैं ये नंबर क्या है, ये आपके कोई चेंज भी हो रहा है, कोई 4 कह रहा है, 4 5 कह रहा है, कोई 4 के आगे 5 भी कह रहा है, ठीक है। तो ये जो नंबर्स हो गए ये क्या हो गए आपके अनसर्टेन, जो चेंज हो रहे हैं, तो इसे कहते हैं सर्टेन और these are uncertain numbers. तो जो significant figures होती हैं वो किन से बनी होती हैं, कुछ सर्टेन और कुछ अनसर्टेन नंबर से बनी होती हैं। तो let us define significant figures. तो significant figures are normally those digits in a measured quantity which are non reliably. Reliably मतलब जो रियलिस्टिक होती हैं, रियल होती हैं, और about which we have confidence, या जिसके ऊपर हमें कॉन्फिडेंस होता है, जैसे कि 13 तो आएगा ही आएगा, ठीक है। In our measurement plus one additional digit that is uncertain, plus एक और डिजिट जो क्या होती है, अनसर्टेन होती है, यानी कि वो चेंज हो सकती हैं। तो ये जो फिगर्स होती हैं certain plus uncertain figures are known as significant figures. तो अब significant figures को जैसे मैंने यहाँ पे बताया कि यहाँ पे दो हैं, ये तीन, अगली जो तीन है वो नहीं है, ठीक है। तो आप कैसे जज कर पाएंगे, कैसे पता कर पाएंगे कि कौन सी significant figures हैं इस नंबर में और कौन सी significant figures नहीं है? तो उसके लिए साइंटिस्ट ने कुछ रूल्स प्रिपेयर किए। तो let us discuss about those rules. तो सबसे पहला रूल क्या कहता है? तो पहला रूल है कि ऑल नॉन जीरो डिजिट्स जो होती हैं वो सिग्निफिकेंट होती हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, अगर कोई एक नंबर दे रखा है 2148, तो ये चारों के चारों क्या है, नॉन जीरो डिजिट है, तो ये क्या हो जाएंगी, इसकी 4 सिग्निफिकेंट फिगर हो गई।
ठीक है। सिमिलरली अगर ये कोई पॉइंट्स में आती है, जैसे कि 2.148 आ जाता है, चाहे पॉइंट में भी आए, again these are non zero digits हैं, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएंगे, अगेन ये क्या लिखेंगे हम, 4 significant figures हैं इसकी, ठीक है। Next rule, zero between two non zero digits are significant. अगर इनके बीच में कोई जीरो आ जाती है तो उसको भी हम क्या काउंट करेंगे, सिग्निफिकेंट काउंट करेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल 21048 आ जाता, तो कितनी फिगर्स हो गई है, ये जीरो आ गया नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में, तो ये 1 2 3 4 5 significant figures हो गई है। क्लियर है ये बात। ऐसे ही अगर ये 201489 आता है तो 1 2 3 4 5 6 significant figures हो गई है, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं, क्या कहते हैं इसको हम, जब जीरोस दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में आ जाए तो वो भी क्या काउंट होती है, सिग्निफिकेंट काउंट होती है। तो सेम अगर मैं इसे पॉइंट में भी लेती हूँ, जैसे कि 20.1489 ले लिया, ठीक है, बेशक पॉइंट भी है, फिर भी जो जीरो है वो दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में है, तो फिर भी ये क्या काउंट होगी, सिग्निफिकेंट फिगर ही काउंट होगी। तो ये 1 2 3 4 5 6, अगेन 6 significant figures हैं इसके अंदर। क्लियर। और अगर ये पॉइंट के बाद भी हो, जैसे 2.0048 है फॉर एग्जाम्पल, अगेन अगर यहाँ पे दो जीरोस भी हैं फिर भी ये दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में है तो ये टोटल काउंट होगा, तो 1 2 3 4 5, अगेन 5 significant figures होंगे ये, ठीक है। तो जीरो अगर बीच में इन डिजिट्स के आ रहा है तो वो भी सिग्निफिकेंट फिगर काउंट होगा। नेक्स्ट रूल, तो इसी से रिलेटेड एक और मैं रूल ऐसे यहाँ पे लिख रही हूँ ताकि आप लोगों को याद रह सके। जैसे कि इसमें हमने देखा कि जो zero non zero digits के बीच में आ रही थी तो उसको तो हम सिग्निफिकेंट मान रहे थे, लेकिन अगर यही जीरो टर्मिनल मतलब कि एंड में आ जाए, ट्रेलिंग पे आ जाए, बिल्कुल लास्ट में आ जाए एक ऐसे नंबर पे जिसमें डेसिमल ना हो, तो उसको हम सिग्निफिकेंट नहीं काउंट करेंगे। जैसे कि 15700, तो ये क्या होगी, टर्मिनल बिल्कुल एंड पॉइंट पे आ गई है, तो इसके अंदर सिर्फ 3 ही आपकी significant figures होंगी, ठीक है। लेकिन अगर यही ज़ीरो बीच में आ जाती है तो वो सिग्निफिकेंट है, अगर वो टर्मिनल पे आ रही है, एंड पे आ रही है, तो ये जो है वो सिग्निफिकेंट नहीं है। और यहाँ स्पेशली मेंशन है without a decimal point, without a decimal point. But if अगर वहाँ पे डेसिमल पॉइंट आ जाए, यानी कि the trailing zero in a number with decimal point जो होती हैं वो सिग्निफिकेंट होती है। तो यहाँ मैं लिख देती हूँ but with a decimal are significant. अगर वो डेसिमल के साथ हैं तब वो सिग्निफिकेंट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं लिखती हूँ यहाँ पर 15.700। अब ये जो है ये कहाँ आ रही है, ये यहाँ पे इस तरीके से हम कह सकते हैं, हाँ, तो अब ये क्या है, पॉइंट के बाद आ रही हैं दोनों जीरोस, तो अब significant figures ये सारी की सारी होंगी। तो 1 2 3 4 5, ये 5 significant figures होंगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है कि अगर आपकी वो बिना पॉइंट के आ रही हैं जीरोस तो वो हम सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं करेंगे। अगर वो पॉइंट के बाद आ रही हैं then we will count those zeros as significant figures. ठीक है, next rule very important, पढ़ने से कॉम्प्लिकेटेड लगेगा लेकिन एग्जाम्पल से समझ में आएगा आपको कि if a number जो 1 से लेस है, the zeros on the right of the decimal point, decimal point के राइट में है बट लेफ्ट में है फर्स्ट नॉन जीरो के, वो not significant होती है। कुछ समझ नहीं आया, कोई बात नहीं, एग्जाम्पल देखो। एग्जाम्पल में बोला है कि कोई एक नंबर जो 1 से लेस हो, 1 से लेस हो तो मैं ऐसे लिख लेती हूँ 0 पॉइंट, ठीक है, 00275, अगर मैं ऐसे लिख लेती हूँ। अब इसको ध्यान से देखना, इन्होंने बोला है कि अगर एक नंबर लेस देन 1 है, हाँ जी ये नंबर लेस देन 1 है, राइट जो जीरोज हैं राइट डेसिमल पॉइंट पे हो तो पॉइंट के राइट पे जो है ये जीरोज हैं, ठीक है, बट लेफ्ट में हो फर्स्ट नॉन जीरो के, फर्स्ट नॉन जीरो is 2, इसके लेफ्ट में भी प्रेजेंट है, ये जो होती हैं ये not significant होती है, यानी कि तीनों की तीनों जो है वो क्या है, not significant figures हैं, but these three are significant figures, ये तीन significant figures हैं। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे ऐसा लिखती हूँ 0.002750, अब मेरे को बताइए ये पहली तीन तो क्या होगी, not significant, but point के बाद ये नॉन जीरो तो नॉन जीरो डिजिट्स तो सिग्निफिकेंट होते ही होते हैं, प्लस पॉइंट के बाद नॉन जीरो डिजिट्स के नेक्स्ट वाली जो जीरो होती है वो भी क्या होती है, सिग्निफिकेंट फिगर होती है। यहाँ आ जाएंगी 4 significant figures. अगर मैं इसको रिलेट करूँ थर्ड पॉइंट से तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बताया था कि पॉइंट के बाद जो डिजिट, अगर पॉइंट के बाद जीरोस आती हैं इससे नेक्स्ट वाली जो आती हैं तो वो क्या होती हैं, सिग्निफिकेंट होती हैं। तो आपने देखा कि इससे नेक्स्ट वाली को मैंने सिग्निफिकेंट माना है, बट अगर ये पहले जीरोज आ रही हैं तो सिग्निफिकेंट नहीं है। बट एक चीज़ और, अगर मैं यहाँ लगा देती हूँ 5.002750, अब मुझे बताइए अब बताइए मुझे अब कितनी सिग्निफिकेंट जीरो है। अब ये दोनों को हम सिग्निफिकेंट मानेंगे because this number is not less than 1। ये वाला जो रूल है वो सिर्फ उनके लिए है जब वो लेस देन 1 नंबर है। अब इसके अंदर ये भी काउंट होगी, ये भी, ये भी, ये सारी के सारे significant figures होंगी। क्लियर होगी ये बात। तो 1 2 3 4 5 6 7, तो इसके अंदर 7 significant figures हैं। क्यों? क्योंकि ये जो जीरोज आई हैं वो दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में आई हैं, प्लस ये जीरो जो है ये पॉइंट के बाद आ रही है, that's why. Clear हो गई ये बात। तो ये थे कुछ रूल्स फॉर significant figures. तो देखा आपने मेजरली 4 ही रूल्स थे, ठीक है। अब इसी के ऊपर बेस्ड मैं कुछ यहाँ पे फिगर्स लिखती हूँ, तो आप मुझे बताएंगे इसके अंदर कितनी significant figures हैं, ठीक है। तो देखते हैं, सबसे पहला ये देखिए, सारे के सारे नॉन जीरो डिजिट्स हैं, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट रूल चार all non zero digits are significant, तो 1 2 3 4, तो चारों के चार हो गए, तो ये हो गए 4 significant figures, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपको क्या दे रखा है, 3000.0। तो अगर डेसिमल है तो डेसिमल के लिए हमने क्या लिखा था, यहाँ पे पॉइंट आया था आपके पास कि जब डेसिमल आ रहा था आपके पास, बिना डेसिमल के ये क्या था, ये 3 ही सिग्निफिकेंट थी, ये सिग्निफिकेंट नहीं थी। लेकिन जैसे ही डेसिमल आ गया तो डेसिमल के बाद वाली भी और डेसिमल से पहले वाली भी जीरोस जो होती हैं वो क्या होती हैं, सब सिग्निफिकेंट होती हैं। तो this is very important. तो ये डेसिमल जैसे ही आ गया तो वहां पर सारी की सारी significant figures हो गई। तो 1 2 3 4 5, this is 5 significant figures, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर मैंने अब आपको क्या बताया कि डेसिमल है यहाँ पर, तो इससे पहले वाली ये नॉन जीरो, ये नॉन सिग्निफिकेंट होगी। वाई? Because यहाँ पर हमने क्यों इसको सिग्निफिकेंट बोला, क्योंकि यहाँ पर ये 3 पड़ा हुआ था, यहाँ पे कुछ भी नहीं पड़ा हुआ। ये क्या हो गया, नंबर लेस देन 1 हो गया। लेस देन 1 के लिए कौन सा रूल होता है, लेस देन 1 के लिए ये रूल होता है कि पॉइंट के बाद वाले जो होते हैं वो क्या होते हैं आपके सिग्निफिकेंट होते हैं। तो ये दो आपके significant figures हैं, ठीक है। ये भी लेस देन 1 हो गया। अब यहाँ पर अगेन ये रूल अप्लाई होगा कि ये जो दोनों होंगे ये नॉन सिग्निफिकेंट होंगे, ये जो होंगे ये सिग्निफिकेंट होंगी, कि नॉन जीरो डिजिट से लेफ्ट में हो बट डेसिमल के बाद वाली जो जीरो होती है वो भी क्या होती है, नॉन सिग्निफिकेंट होती है, और पॉइंट के बाद वाली जो ये वाली जो डिजिट्स होंगी ये तो सिग्निफिकेंट होंगी, तो ये भी हो जाएंगे 2 significant figures, ठीक है। अब यहाँ बताइए अगेन लेस देन 1 है, तो यानी कि पहली वाली सारी जीरोस जो होंगी वो तो हो जाएंगी not significant, बाद वाली जितनी भी होंगी वो सब क्या होंगी, सिग्निफिकेंट। 1 2 3 4 5 6 ये हो गई 6 significant figures, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये सब क्या है, नॉन जीरो डिजिट्स हैं, तो यहाँ पे तो कोई ना डेसिमल है नथिंग, कोई चक्कर ही नहीं, तो सीधा सीधा क्या लिखेंगे, 4 significant figures हैं यहाँ पे। I hope आपको ये डाउट्स यहाँ से क्लियर हो गए होंगे। ये इंपॉर्टेंट है, एक ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब अगर मान लीजिए इतनी बड़े बड़े डिजिट्स को मुझे छोटा करके लिखना है, जैसे डेसिमल प्लेस के पास इतनी बड़ी बड़ी डिजिट्स आ जाती हैं, उनको अगर मुझे 2 डेसिमल प्लेस तक, 3 डेसिमल प्लेस तक लेकर आना है, तो उनको हम स्क्वीज़ कैसे कर सकते हैं, उनको हम छोटा कैसे कर सकते हैं, उसे हम बोलते हैं rounding off कॉन्सेप्ट। तो उसे कहते हैं हम rounding off, ठीक है। तो सबसे पहली बात, ये राउंड ऑफ हम करते कैसे हैं, सीधी सी बात है। सबसे पहली बात, मान लीजिए कि अगर 2.4973 ये आपको नंबर दे रखा है, ठीक है, और आपको क्वेश्चन में बोला गया है कि आपने आंसर लिखना है अप टू 3 डेसिमल प्लेस तक, अप टू 3 डेसिमल प्लेस तक, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आपने ये तो हो गया डेसिमल, इसके बाद 1 2 3 तक जाना है, है ना, यानी कि 7 तक जाना है। तो ये फोर्थ डिजिट जो है ये आपने क्या करनी है, ड्रॉप करनी है। क्या करनी है, ड्रॉप, ठीक है। तो उसके लिए एक कॉन्सेप्ट है, अगर ड्रॉप करने वाली जो डिजिट है, ड्रॉप करने वाली डिजिट जो है अगर वो लेस देन 5 है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये 5 से लेस है, that is 3 है, then हम उसको नॉर्मल ड्रॉप कर सकते हैं विदाउट एनी चेंज, तो हम कुछ भी चेंज नहीं करते, तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, 2.497, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब अगर यहाँ पर 3 के बजाय 2.4977 होता और आपको अभी भी 3 डेसिमल प्लेस तक ही लेकर जाना है, तो फोर्थ डिजिट को आपने क्या करना है, ड्रॉप। और अब अगर ड्रॉप करने वाली जो डिजिट है वो ग्रेटर है 5 से, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि ये 7 है, तो हम क्या करते हैं, हम प्रीसीडिंग वाली में प्लस कर देते हैं 1। प्रीसीडिंग मतलब पहले वाली में, ठीक है, यानी कि जो ड्रॉप करने से पहले वाली जो डिजिट है उसमें हम क्या कर देंगे, 1 ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे 1 ऐड करके जो हमारा आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, 2.497 की जगह प्लस 1 करेंगे तो क्या होगा, 8। तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो पहले तो ये दो रूल्स लिख लेते हैं हम। तो हमने लिख लिया कि अगर हमने जो डिजिट को ड्रॉप करना है वो 5 से लेस है, then preceding digit में कोई चेंज नहीं आएगा, लेफ्ट अनचेंज्ड। एंड अगर डिजिट जो ड्रॉप करनी है वो ग्रेटर देन 5 है, then preceding digit में हम क्या कर देते हैं, 1 ऐड कर देते हैं, ठीक है। Now the question is, if अगर ड्रॉप करने वाली डिजिट ही 5 हो, जैसे कि अगर नंबर होता 2.4975 होता और हमने अभी भी 3 डेसिमल प्लेस तक लिखना है, then क्या होता, ठीक है। तो जो डिजिट आपने ड्रॉप करनी है अगर वो 5 है तो हम क्या करते हैं, हम देखते हैं इससे पहले वाली डिजिट कौन सी है, इवन है या ऑड है। ठीक है, अगर ऑड है तो क्या होगा, तो अगर डिजिट ड्रॉप करने वाली 5 है तो हम देखते हैं पहले वाली डिजिट कैसी है, इवन है या ऑड है। अगर ऑड है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 7 is odd number, तो हम कर देते हैं +1, that is 2.49, फिर क्या हो जाएगा 8, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर यहाँ पर ड्रॉप करने के बाद अगर मान लो जैसे 2.4965 होता, ठीक है, अब ड्रॉप करने वाली डिजिट तो 5 ही है, लेकिन प्रीसीडिंग वाली जो है वो इवन है, तो इवन के लिए क्या होता है, नो चेंज। इवन के लिए नो चेंज, नो चेंज के लिए आपका आंसर रहता है 2.496 रहता। ठीक है, तो इस रूल को हम लिख लेते हैं एक बार। तो if the digit to be dropped is 5, then preceding digit is unchanged if it is even and increased by 1 if it is odd. एक बार और एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए 1.3765 है और एक में है 1.3775 है। ठीक है, और हमें चाहिए 3 डेसिमल प्लेस तक, यानी कि सिर्फ यहाँ तक चाहिए। तो 5 को ड्रॉप करना है। 5 को ड्रॉप करने के लिए हम प्रीसीडिंग डिजिट देखेंगे, जब इवन है तो अनचेंज रहेगी, तो इसका आंसर हो जाएगा 1.376। ठीक है, अगर यहाँ ड्रॉप करने वाली डिजिट आपकी जो है वो 5 है और प्रीसीडिंग डिजिट अगर आपकी ऑड है, then क्या हो जाएगा, इंक्रीज्ड बाय 1, 1 से हम इंक्रीज कर देंगे तो आंसर हो जाएगा 1.378। ठीक है, now very important rule अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम। जैसे कि मान लीजिए बहुत बड़ी डिजिट है आपके पास, ठीक है, मान लो 2.997 एंड मान सकते हैं 6259, कुछ ऐसी डिजिट है। ठीक है, तो अब मान लेते हैं कि आपके पास ये बहुत बड़ी डिजिट है, ठीक है, और मुझे यहाँ तक चाहिए ओनली 5 डेसिमल प्लेस तक चाहिए, 5 डेसिमल प्लेस तक, तो यानी कि 5 1 2 3 4 5, यानी कि 2 तक चाहिए मुझे। अब मुझे क्या ड्रॉप करना है, मुझे 5 एंड 9 ड्रॉप करना है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगी, मैं डायरेक्ट 5 नहीं ड्रॉप करूँगी, मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे चलनी पड़ेगी पीछे से कैलकुलेशंस करनी पड़ेंगी। ठीक है, यानी कि अगर ड्रॉप करने वाला नंबर आपका इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट यानी कि अगर बीच में आ रहा है तो आप बीच में से उसको ऐसे नहीं देख सकते कि हाँ 5 करने वाला ड्रॉप करने वाला 5 है और पीछे वाला क्या इवन है तो नो चेंज, नहीं, ऐसा नहीं होगा।
हमें कहाँ से चलना है, हमें पीछे से कैलकुलेशन करती आनी है। जैसे कि सबसे पहले हम ड्रॉप करेंगे 9 को। 9 को जब हम ड्रॉप करेंगे तो क्या होगा, 9 is greater than 5, तो ग्रेटर देन 5 है तो उससे प्रीसीडिंग वाली में क्या हो जाएगा, एक नंबर ऐड हो जाएगा। तो चलिए ऐड करते हैं। तो 2.99762, अब क्या हो जाएगा, एक नंबर ऐड करना है तो ये हो गया 6। लेकिन मुझे चाहिए कहाँ तक, 5 डेसिमल प्लेस तक, तो यानी कि मुझे कहाँ तक चाहिए, मुझे चाहिए 2 तक। तो अब ड्रॉप करने वाली कौन सी डिजिट है, अब ड्रॉप करने वाली है हमारी 6, तो ये ड्रॉप करना है। Now 6 is greater than 5, अब अगर ये ग्रेटर देन 5 है तो प्रीसीडिंग वन में फिर से 1 ऐड हो जाएगा। तो देखिए 2.9976, अब यहाँ क्या हो जाएगा 3, तो ये होगा आपका आंसर। ठीक है, अगर आप ये स्टेप्स फॉलो नहीं करते हैं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। कैसे, देखिए अगर हमने ये पहला ड्रॉप नहीं किया, दूसरा ड्रॉप नहीं किया, डायरेक्ट हमने ये देखा कि हाँ जी 5 डेसिमल प्लेस तक चाहिए, अगले वाले को ड्रॉप करना है, अगला वाला क्या है, 5 है, तो 5 से अगर ड्रॉप करने वाला 5 होता है फिर हम प्रीसीडिंग वाले को देखते हैं, that is even. अगर इवन है तो अकॉर्डिंग टू रूल जो हमने अभी अभी पढ़ा फिर तो नो चेंज आना चाहिए था, फिर हमारा आंसर आता 2.99762। ठीक है, according to which rule, according to third rule कि ड्रॉप करने वाला अगर 5 है और अगर इवन है प्रीसीडिंग डिजिट तो नो चेंज, तो प्रीसीडिंग डिजिट तो इवन ही थी फिर नो चेंज, तो ये तो आंसर गलत हो गया, यहाँ 3 आ रहा है यहाँ 2, तो ये आंसर हमारा गलत हो जाता। तो इसीलिए ये हमें जब भी हमें इंटरमीडिएट डिजिट्स पे अगर हमें ड्रॉप करना है तो हमें पूरी कैलकुलेशंस पीछे से चलती आनी है। ठीक है, इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं। तो मान लीजिए ये मैंने एक डिजिट लिख ली है, ठीक है, तो हमारे जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि पहले इसको 4 डेसिमल प्लेस तक लेकर आना है। ठीक है, पहले 4 डेसिमल प्लेस का आंसर लेके आओ। 4 डेसिमल प्लेस तक यानी कि 2992, यानी कि यहाँ तक जाना है हमको। ठीक है, यहाँ तक जाना है। तो चलिए सबसे पहले क्या करना है, ड्रॉप हमें 4 ड्रॉप करना है। ठीक है, 4 को ड्रॉप करने के लिए हम रूल देखेंगे कि 4 is less than 5। अगर लेस देन 5 है तो प्रीसीडिंग वाले में कोई भी चेंज नहीं आएगा, तो हमारा क्या हो जाएगा, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं नंबर को 311.29925 विद नो चेंज रूल। ठीक है, तो हमें चाहिए 2 तक चाहिए 4 डेसिमल प्लेस तक, यानी कि नेक्स्ट नंबर ड्रॉप करने वाला हमारा 5 है। तो if number is 5, फिर हम क्या करते हैं, हम प्रीसीडिंग वाले को देखते हैं, if the number is even then no change, if the number is odd then हम 1 ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे 2 है, 2 is even, तो हमारा नो चेंज वाला रूल लग जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा 311.2992। ये आपका आ गया answer up to 4 decimal place तक का। क्लियर है। अब टीचर ने बोला कि इसको 3 डेसिमल प्लेस तक लेकर आओ, 3 डेसिमल प्लेस तक, ठीक है। 3 मतलब कि अब मेरे को 2 को भी ड्रॉप करना है, राइट। तो 2 को ड्रॉप करिए। 2 को जो मैं ड्रॉप करूंगी, 2 is less than 5, then preceding वाले में नो चेंज वाला रूल लग जाएगा, तो क्या आ जाएगा 311.299 हो गया 3 डेसिमल प्लेस तक का आंसर, डन। अब 2 डेसिमल प्लेस तक लेकर आइए इसको, 2 decimal place. Now 2 decimal place के लिए हमने लास्ट वाला थर्ड वाले को ड्रॉप करना है। Now this is greater than, कितना ग्रेटर है, ये ग्रेटर है 5 से ग्रेटर है, तो क्या हो जाएगा प्रीसीडिंग वाले में 1 ऐड हो जाएगा। जब हम प्रीसीडिंग वाले में 1 ऐड कर देंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 0, ठीक है। 9 का 10 बनाना है तो ये हो जाएगा 0 और यहाँ पे आ जाएगा 1, तो हम लिखेंगे, सॉरी यहाँ आ जाएगा 1 तो ये हो जाएगा 3, तो 311.30 ये हो जाएगा। तो ये आप चाहे 2 डेसिमल प्लेस बोल दो, चाहे आप इसको 1 डेसिमल प्लेस बोल दो, क्योंकि पॉइंट के बाद 0 की कोई वैल्यू नहीं होती है। तो ये हो गया आपका एग्जैक्ट आंसर, ठीक है। अगर आप 1 डेसिमल प्लेस भी बोलोगे तो भी ये क्या हो जाएगी, 0 ड्रॉप हो जाएगी, क्योंकि 0 is less than 5, less than 5 है तो नो चेंज। इसीलिए हम कहते हैं कि पॉइंट के बाद जो लास्ट की जो जीरोस होती हैं उनकी वैल्यू नहीं होती। बट अगर 3.11306 होता then इस जीरो की वैल्यू होती। क्यों? क्योंकि जब हम इसको ड्रॉप करते तो यहाँ पर 1 ऐड हो जाता, तो हम लिखते 311.31। तो ये था आपका छोटा सा concept of rounding off. Now अब हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं अर्थमेटिक के, इसी के ऊपर बेस्ड। तो अब पढ़ने वाले हैं हम arithmetic operations with significant figures, ठीक है। साथ में हम rounding off कॉन्सेप्ट भी देखेंगे। तो सबसे पहला अर्थमेटिक ऑपरेशन कौन सा होता है, एडिशन या सब्ट्रैक्शन का। तो उसके लिए क्या रूल है, तो इसके लिए रूल है कि जो final result should retain as many as digits after decimal as there are in number with the least decimal places. नहीं समझ में आया? ये कह रहा है कि मान लीजिए, एग्जाम्पल देके समझते हैं हम, कि मान लीजिए अगर मुझे 2.3 को प्लस करना है 3.23 से, ठीक है, तो हम इसको कैसे प्लस करते हैं, हम इसे ऐसे लिख देते हैं 2.3, पॉइंट के नीचे पॉइंट आता है 23, तो ये हो गया 3, ये हो गया 5, ये हो गया 5, तो ये आंसर आ गया 5.53, ठीक है। तो नहीं, हम इस रूल के अकॉर्डिंग वो कह रहा है कि हमने क्या करना है, जो फाइनल आंसर होगा ना उसके पास डेसिमल के पास उतनी डिजिट्स होंगी जितने डिजिट जो आपका नंबर है जो लीस्ट वाला है उसके पास है। जैसे कि यहाँ पर 2 नंबर है, ये इसके पास डेसिमल के पास एक डिजिट है, इसके बाद डेसिमल के बाद 2 डिजिट है, कम किसके पास है, लीस्ट डेसिमल वाली किसके पास है, इसके पास है, कितनी है, एक है, तो इसके बाद भी जो फाइनल आंसर होगा उसके पास सिर्फ एक ही डेसिमल प्लेस वाली डिजिट होनी चाहिए। यानी कि हमें 3 को क्या करना है, ड्रॉप करना है। Now you have to look कि ये 5 से कम है, अगर 5 से कम है तो प्रीसीडिंग वाली में कोई भी चेंज नहीं आएगा, तो ये आंसर आ जाएगा आपका 5.5। तो ये रूल आपका ये कहता है। इसी के ऊपर बेस्ड एक क्वेश्चन करते हैं।
तो आपको x ये दे रखा है, y ये दे रखा है, आपको फाइंड करना है x plus y and x minus y। ठीक है, तो कैलकुलेट करते हैं। तो सबसे पहले x plus y के लिए क्या करना पड़ेगा, ये लिख देंगे y यानी कि 12, डेसिमल के नीचे डेसिमल, ये हो जाएगा प्लस। जब हम प्लस करेंगे क्या आएगा, 8, यहाँ 7, यहाँ 0, कैरी ओवर 1, 2 2 5 1, ये आ जाएगा 25.087। लेकिन हमें फाइनल के अंदर उतने ही डेसिमल रखने हैं जितने की लीस्ट वाले नंबर के पास हैं। लीस्ट वाले में यानी कि वहाँ पे डेसिमल के बाद सिर्फ एक है, तो हमें भी डेसिमल के बाद सिर्फ एक चाहिए। तो यानी कि मेरे को सिर्फ यहाँ तक चाहिए। तो मेरे को क्या ड्रॉप करना है, मुझे पहले 7 ड्रॉप करना है। चलिए 7 ड्रॉप करते हैं। जब 7 ड्रॉप कर रहे हैं हम तो ये 5 से ग्रेटर है। अगर 5 से ग्रेटर है तो इसका क्या मतलब हुआ, प्रीसीडिंग वाले में 1 ऐड हो जाएगा। तो क्या आंसर आ जाएगा, 25.09 आ जाएगा। लेकिन हमें डेसिमल के बाद सिर्फ एक रखना है, यानी कि हमें 9 को भी ड्रॉप करना पड़ेगा। अगर 9 को ड्रॉप करना है, again this is greater than 5, 9 is greater than 5, तो कौन सा रूल लग जाएगा कि प्रीसीडिंग वाले में 1 ऐड हो जाएगा। तो जब प्रीसीडिंग वाले में 1 ऐड हो जाएगा तो टोटल लास्ट में आंसर फाइनल क्या बनेगा, 25.1, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, तो अगर आपने सेंटर में भी ऐसे कोई डिजिट्स ड्रॉप करने हैं, लास्ट में से करने हैं, तो आपने लास्ट से ही उसको राउंड ऑफ करते करते आगे जाना है। ठीक है, आगे चलिए। Now x minus y calculate करना तो करते हैं 12.587, 12.5 माइनस कर दीजिए, क्या आ जाएगा 870.00। ठीक है, अगेन हमें क्या करना है, हमें डेसिमल के बाद सिर्फ एक ही डिजिट चाहिए। क्यों? क्योंकि इन दोनों नंबर में लीस्ट वाला इसके पास है तो एक ही चाहिए। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले 7 को drop, 7 is greater than 5, तो हमें 1 प्रीसीडिंग वाले में क्या करना पड़ जाएगा, एक को ऐड करना पड़ जाएगा 9। लेकिन हमें डेसिमल के बाद एक ही चाहिए, फिर 9 को भी हम क्या करेंगे, ड्रॉप करेंगे। 9 is greater than 5, तो प्रीसीडिंग वाले में क्या हो जाएगा, हमारा 1 ऐड हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा 0 0.1, ये आ जाएगा आपका x minus Y का आंसर। ठीक है, तो ये था इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन। अब करते हैं कि अगर अर्थमेटिक ऑपरेशन अगर आपका मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन है तो कैसे करना है। तो मल्टीप्लिकेशन डिवीजन के लिए क्या करना है, हमें देखना है कि फाइनल रिजल्ट के अंदर उतनी significant figures होनी चाहिए जितनी ओरिजिनल नंबर के पास हैं, कम वाले नंबर के पास हैं। जैसे कि पहले वाले में क्या था, यहाँ पे हम देख रहे थे डेसिमल के बाद इसके पास एक है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमने डेसिमल वाला नहीं, हमें देखना है significant figures किसके पास कम है, तो उतनी ही significant figures आपके फाइनल रिजल्ट में होंगी। जैसे कि एग्जाम्पल देते हैं, 12 मल्टीप्लाई 2.256 अगर हमने करना है, ठीक है, तो इसके पास कितनी significant figures हैं? 2 significant figures. इसके पास कितनी है? 4 significant figures. क्यों? क्योंकि सारी नॉन जीरोस जो होती हैं वो सारी सिग्निफिकेंट होती हैं। जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा? 27.072 आएगा। अब यहाँ पर कितनी significant figures हैं? यहाँ पर 5 है, है ना। क्यों? क्योंकि नॉन जीरोस के बीच में जो जीरो होती है वो भी हम सिग्निफिकेंट काउंट करते हैं, राइट। लेकिन हमें आंसर में सिर्फ 2 चाहिए, तो 2 के लिए क्या करना पड़ेगा? 2 के लिए हमें लास्ट से ड्रॉप करते आना है। तो जब हम लास्ट से ड्रॉप करते आएंगे तो 2 लेस देन 5, यहाँ पर नो चेंज, 7 ग्रेटर देन 5, यहाँ पर 1 ऐड हो जाएगा। Now 1 is, यहाँ पर 1 आते ही लेस देन 5 हो गया, तो यहाँ पर no change, and that's why यहाँ पे क्या लिख देंगे हम आंसर सीधा हमारा 27। मान लीजिए यहाँ पर 6 आता तो प्रीसीडिंग 1 में क्या हो जाता? 1 ऐड हो जाता, तो वो 28 हो जाता, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं एक और। तो जैसे x आपको ये दे रखा है, y ये दे रखा है, कैलकुलेट करना है x multiply y, तो यानी कि 3 मल्टीप्लाई 8, 3.8 मल्टीप्लाई 0.125। जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा 0.4750। Now you have to look कि किसके पास कम significant figures हैं। तो यहाँ पर 2 significant figures हैं, क्यों? क्योंकि नॉन जीरो जो होती हैं वो सिग्निफिकेंट होती हैं। यहाँ पे अगर देखें तो हमारे पास 3 significant figures हैं, क्यों? पॉइंट से पहले वाला जो जीरो होगा वो काउंट नहीं होगा। तो हमें आंसर में क्या चाहिए? हमें चाहिए सिर्फ 2 significant figures चाहिए, यानी कि 0 तो ये काउंट नहीं होगी, यानी कि सिर्फ 4 एंड 7 चाहिए। यानी कि हमें कहाँ से ड्रॉप करना स्टार्ट करना है? 0 से ड्रॉप करना स्टार्ट करना है। तो 0, जब हम 0 को ड्रॉप करेंगे, 0 is less than 5, तो प्रीसीडिंग वाले में कोई चेंज नहीं आएगा। Now you have to drop 5, 5 तो जैसे 5 आता है कौन सा रूल लग जाता है कि प्रीसीडिंग वाला इवन है कि ऑड है। तो प्रीसीडिंग वाले यहाँ आप देख सकते हैं ऑड है, अगर ऑड है तो क्या करते हैं हम +1 कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा 0.48, ये हो जाएगा जिसके अंदर 2 significant figures आ जाएंगी। This will be your answer, ठीक है। ऐसे ही हमारी एनसीईआरटी में कुछ एग्जाम्पल्स हैं, let us discuss those. तो आपका एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दे रखा है 2.13, that is each side of cube is measured to be 7.203 metre. एक क्यूब है, क्यूब आपको पता ही है क्या होता है क्यूब, जिसकी सारी की सारी साइड्स जो होती हैं वो क्या होती हैं, सेम होती हैं, इक्वल होती हैं। तो ये हो गया एक 3D structure जिसके अंदर जो साइड है वो आपकी क्या दे रखी है, 7.203 मीटर दे रखी है आपको। हमें फाइंड करना है total surface area and volume, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैथ आपका कहीं पीछा नहीं छोड़ने वाला। अगर आपको लग रहा है ना कि हाँ कि हम अब +1 में आ गए हैं तो हमें 10th के मैथ्स की ज़रूरत नहीं है। 10th छोड़ो, ये तो छोटी क्लासेस है, 5th 6th 7th standard से ही आपको पता चल जाता है। क्यूब का टोटल सरफेस एरिया निकालिए, वॉल्यूम निकालिए। तो ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट में आपका बेस क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपको किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है टोटल सरफेस एरिया में या वॉल्यूम, क्यूब, क्यूबॉइड, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, तो मैंने 9th में मैथ्स की ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, तो मैं उस वीडियो का पर्टिकुलर लिंक आई बटन पे डाल दूंगी। क्यों? क्योंकि 11th की स्टार्टिंग है, अभी आपके पास टाइम है अपने बेस क्लियर करने का, आप कर सकते हैं। जैसे आपने एक बार पेस पकड़ लिया, स्पीड पकड़ ली, उसके बाद आप छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को निग्लेक्ट करना चला शुरू कर देंगे। तो I don't want that कि आप छोटे कॉन्सेप्ट्स भूल जाएं और बड़े कॉन्सेप्ट को क्रैम करें। No, I don't want that. इसीलिए लर्न होने चाहिए आपको हर एक फॉर्मूलाज, ठीक है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि टोटल सरफेस एरिया क्या होता है क्यूब का। क्यूब के कितने सरफेसेस हैं? 1 2 3 4, चारों साइड्स, एक ऊपर और एक नीचे, 6 सरफेसेस हैं, तो हो गया 6। और एक सरफेस क्या होता है? स्क्वायर होता है, तो स्क्वायर का एरिया क्या होता है? साइड स्क्वायर, तो 6 साइड का स्क्वायर, ये आ गया total surface area of cube, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट से मैंने आप लोगों को वो सारे फॉर्मूलेस समझाए हुए हैं इंस्टेड ऑफ क्रैमिंग, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। 6 साइड कितनी दे रखी है आपको? 7.203 का स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा 311.299254 मीटर था, तो मीटर का स्क्वायर, राइट। Now हमारे पास ये डिजिट है, ठीक है, इसमें कितनी significant figures हैं? 1 2 3 4, 4 significant figures हैं, यानी कि हमारे आंसर में भी कितनी significant figures होनी चाहिए? 4। यानी कि मुझे कहाँ तक चलना है? यहाँ तक चलना है। तो यानी कि पीछे से सारे नंबर मुझे ड्रॉप करते आने हैं, ठीक है, और मुझे सिर्फ डेसिमल प्लेस 1 तक चाहिए ताकि वहीं तक ही मेरी 4 significant figures बन रही हैं। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 4 को ड्रॉप करते हैं। जब मैं 4 को ड्रॉप करूँगी तो 4 is less than 5, तो यहाँ पर नो चेंज, ठीक है। Now 5 को ड्रॉप करना है, तो 5 को ड्रॉप करने के लिए पीछे वाले प्रीसीडिंग वाले डिजिट को देखते हैं, इवन है कि ऑड है। इवन है तो नो चेंज, यहाँ आप देख सकते हैं इवन है तो नो चेंज, यहाँ पर भी सेम हो गया, 2 ही आ गया। Now you have to drop 2। 2 को ड्रॉप करने के लिए आपको देखना पड़ेगा this is less than 5, 5 से छोटा है तो यहाँ प्रीसीडिंग वाले में नो चेंज, तो यानी कि 299 तक आप ऐसे ही विदाउट चेंज चलते आए, right. Now you have to drop 9, 9 को ड्रॉप करना है which is greater than 5, 5 से ग्रेटर है तो प्रीसीडिंग वाले में क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा 1, 1 को ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा 311 पॉइंट, जब 1 ऐड करेंगे तो 0 कैरी ओवर 1, 3 आ गया।
ठीक है, ये कितना हो गया आपका 311.30। नाउ ये क्या है आपका, ये क्या हो गया आपका राउंड ऑफ। तो ये कितनी significant figures हैं आप मुझे बता सकते हैं, 4 है या 5 है? तो पॉइंट के बाद, डिजिट के बाद जो जीरोस होती हैं वो आपकी सिग्निफिकेंट नहीं होती हैं। तो आप इसका आंसर यहाँ पे भी ड्रॉप कर सकते हैं या आप इसको लिख सकते हैं 3.13। तो पॉइंट के बाद जीरो की वैल्यू नहीं है, वो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होती है। ठीक है, और अगर आप ऐसे समझना चाहते हैं तो ऐसे भी समझ सकते हैं, या अगर आपने इसको भी राउंड ऑफ करना है तो आप देखिए this is less than 5, less than 5 तो प्रीवियस वन में नो चेंज, तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, या आप significant figures के तरीके से समझो तो भी पॉइंट के बाद जो भी जीरोज होती हैं those are non significant figures. तो ये आ जाएगा मीटर स्क्वायर, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं, वॉल्यूम पूछा है तो हाँ जी अब मुझे वॉल्यूम बता दीजिए। तो मैंने आपको याद होगा वॉल्यूम के बारे में बताया था, क्या होता है, बेस का एरिया इंटू हाइट। बेस ये है यानी कि स्क्वायर, ठीक है, और height it is also again h. तो अगर ये ए है तो ए स्क्वायर इंटू ए क्या हो जाएगा, ए क्यूब। ठीक है, तो volume of cube this is a cube. ठीक है, ए क्या है 7.203 का क्यूब। जब हम इसका क्यूब करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा 373.714754 मीटर क्यूब, क्योंकि वॉल्यूम क्यूब में आता है। Now it has 4 significant figures. हमें भी कहाँ तक जाना है, 4 तक ही जाना है, यानी कि पीछे से हमें क्या करते आने हैं, ड्रॉप करते आने हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं ड्रॉप करना। 4 को ड्रॉप करेंगे, 4 is less than 5, तो प्रीवियस वन में नो चेंज। Now 5 अगर आता है तो हम प्रीवियस डिजिट को देखते हैं, if it is even then no change, if it is odd then +1 हो जाता है। यहाँ हम देख सकते हैं 7 है, तो 7 है ऑड है, तो यहाँ पे +1 हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा 373.7148 हो जाएगा। ठीक है, नाउ 8 को भी ड्रॉप करना है हमें। 8 is greater than 5, तो ग्रेटर देन 5 है तो प्रीवियस वन में 1 ऐड हो जाएगा, तो 373.715 हो जाएगा। ठीक है, now it is 5, 5 है तो प्रीवियस वन में देखेंगे अगर ऑड है तो 1 ऐड हो जाएगा, इवन है तो नो चेंज, तो 1 is odd, 1 odd है तो क्या हो जाएगा, 1 ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 72 हो जाएगा। Now we have to drop 2 also, क्योंकि हमें सिर्फ 4 significant figures तक चाहिए। Now 2 is less than 5, ठीक है, 2 लेस है 5 से, तो यानी कि प्रीवियस वन में नो चेंज, तो हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा 373.7 metre cube. This is your answer. ठीक है, तो ये था आपका example 2.13। चलिए करते हैं example 2.14। तो example 2.14 क्या कह रहा है, 5.74 ग्राम एक सब्सटेंस का इतना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता है what is volume what is mass, तो आप ऐसा यूनिट देख सकते हो कि this is mass and this is volume, centimetre cube है तो ये क्या है, वॉल्यूम है।
हमें करना है express its density by keeping significant figure in view. Significant figures को ध्यान में रखते हुए उसकी डेंसिटी निकालिए। तो हमें पता है डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास बाय वॉल्यूम, ठीक है। Now mass is 7.42 and what is volume 1.2। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, ये पॉइंट हटाया हमने, ये नीचे लगा दिया 100, ये पॉइंट हटाया ऊपर लगा दिया 10, 1 0 से 1 0 कैंसिल। और इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो मान लीजिए हमने इसको 6 2 पे कैंसिल कर दिया, 2 2 ज़ा 4, 2 8 सा एंड 2 7 सा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 287 डिवाइड बाय 60। तो इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे ये नियर अबाउट आपके पास आता है 4.783 एंड सो ऑन। लेकिन मैं आगे नहीं जा रही हूँ, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारे पास 3 significant figures हैं, यहाँ हमारे पास 2 significant figures हैं, यानी कि मुझे कहाँ तक जाना है, मुझे सिर्फ 2 significant figures तक जाना है। That means मुझे आगे की डिजिट्स को ड्रॉप करना है। तो मैं क्या करती हूँ, जब 3 को ड्रॉप करूँगी तो मैं प्रीवियस वन में चेक करूँगी। यहाँ पे देखिए this is less than 5, तो प्रीवियस वन में no change. Now we have to drop 8। Now 8 is greater than 5, तो प्रीवियस वन में एक चेंज हो जाएगा, that is 4.81 add हो जाएगा। तो 4.8 साथ में ऐसा यूनिट क्या है, ऐसा यूनिट क्या लगेगी, grams per centimetre cube. So this is your answer, ठीक है। तो अब देखिए ये सब चीज़ें हम क्यों कर रहे हैं, हमने जैसे significant figures निकाली हैं, राइट। तो अब अगर मैं आपसे पूछती हूँ कि ये वाली डिजिट या ये वाली डिजिट कौन सी ज़्यादा प्रिसाइज है, कौन सी ज़्यादा एक्यूरेट है, तो आप मुझे बताइए कौन सी ज़्यादा एक्यूरेट है। ये ज़्यादा एक्यूरेट है। क्यों? क्योंकि ये इसके पास ज़्यादा significant figures हैं। तो 1 2 3 4, 4 significant figures हैं, तो ये ज़्यादा एक्यूरेट है, ज़्यादा प्रिसाइज है। Let us discuss about accuracy and precision. तो एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन की अगर मैं बात करती हूँ तो सीधी सी बात ये है कि मान लीजिए अगर मैं कहती हूँ आपके घर से लेकर आपके स्कूल तक का कितना डिस्टेंस है, ठीक है। एक बच्चा कहता है कि मैम 5 किलोमीटर्स है, दूसरा बच्चा कहता है कि नहीं मैम इसके घर का तो ना 5.12 किलोमीटर्स तक का डिस्टेंस है, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ पर आप देख सकते होगे 5.12, यानी कि इसने और ज़्यादा एक्यूरेट फॉर्म में बताया है हमें, है ना। कि कई बार हम क्या कहते हैं, मोटा मोटा बता देते हैं कि यहाँ से 5 किलोमीटर तक पड़ेगा, है ना, या 10 किलोमीटर तक पड़ेगा, कुछ ऐसे हम क्या बताते हैं, राउंड ऑफ करके पहले ही बता देते हैं। तो जो जितने भी राउंड ऑफ चीज़ें होती हैं वो ज़्यादा एक्यूरेट या ज़्यादा प्रिसाइज नहीं होती हैं। जिसके पास ज़्यादा नंबर में आपके पास क्वांटिटी आती है, जैसे कि जिसके पास ज़्यादा significant figures होती हैं वो ज़्यादा एक्यूरेट या वो ज़्यादा प्रिसाइज होता है। सो इसको डिफाइन करते हैं हम।
तो हम कह सकते हैं कि एक्यूरेट मेजरमेंट जो होती है वो तो रियल वैल्यू के बहुत क्लोज होती है, जबकि प्रिसाइज जो मेजरमेंट होती है वो जितनी ज़्यादा significant figures होंगी हम कहेंगे उतनी ही ज़्यादा प्रिसाइज है। जैसे कि अगर मान लीजिए कोई एक रियल नंबर है आपके पास 2.5, मान लीजिए किसी की जैसे कि कोई एक कपड़ा है, ठीक है, तो that is 2.5 metre का कपड़ा है, ठीक है। लेकिन मैंने किसी एक बच्चे को बोला कि भाई मेज़र करना है इसको कितना कपड़ा है, तो उसने बोला कि मैम ये ना 2.4 आ रहा है, ठीक है। एक बच्चे ने बोल दिया मैम 2.4 आ रहा है, दूसरे बच्चे ने बोला नहीं मैम 2.338 आ रहा है, ठीक है। तो देखिए क्लोज कौन हुआ, 2.5 तो एक्चुअल था, इन दोनों में से क्लोज कौन हुआ, क्लोज हुआ ये वाला, तो ये हो गया आपका एक्यूरेट। जबकि इसके पास significant figures कितनी है, इसके पास 4 significant figures हैं, तो इसे हम बोलेंगे ये ज़्यादा प्रिसाइज है। So this is a very very thin difference between accuracy and precision. तो हम ये कह सकते हैं more precise is more accurate but does not exact. तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ मोर प्रिसाइज, जितना ज़्यादा प्रिसाइज होगा वो उतना ज़्यादा एक्यूरेट की तरफ जाता है, ठीक है, बट वो एग्जैक्ट नहीं होता, ठीक है, वो एग्जैक्ट नहीं है ना, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं accuracy and precision. So thank you, that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे next concepts of this chapter. Thank you.